क्या आपकी राशी है मेश करक्या तुला तो आपके लिए खुश खबरी नहीं है ग्रहों का खिलवार अक्सर हमारे जीवन पर बड़ा प्रभाव डालते हैं मैं में सूर्य और शुक्र की यूति आपकी राशी पर नगरात्मक प्रभाव डालेगी मेश राशी वालों को समहल कर रहने की जरूरत है क्योंकि एहंकार और व्यवार पर प्रभाव पड़ सकता है करक राशी के जातकों को भी सतर करहने की जरूरत है क्योंकि व्यविसाइक शेतर में खटनाईया आ सकती है तुला राशी वालों को भी ध्यान देने की जरूरत है क्योंकि बारेवारिक मामलों में उन्हें कई परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है जयवाववे दिनात हरहर महादेव मैं महीने में एक क्रूरगर दूसरे क्रूरगर के साथ मिल करके अपना समय वितीत कर रहे हैं यही राशी पर दो ग्रह जवा जाते हैं दो क्रूरगर तो वह अन्य राशियोंगि पर प्रभाव ढाल देता है आपको बता दें 19 माई को शुक्र की उच्च राशी व्रिशव में शुक्र अस्त के साथ कोचर करने वाला है जहां पहले से ही सूर्य विराजमान है देखा जाए तो सूर्य और शुक्र की यूती 19 माई को व्रिशव राशी में होने वाली है सूर्य और शुक्र की युति तीन राशियों पर नकारात्मक प्रभाव डालने वाली है वो तीन राशिया है मेश कर्क और तुला पूर्ज और सुक्र की जुति जो हो रही है दोनों हैं सत्रुग्र हैं एक राशी पर सुक्र और सुर्ज की जूति तो इसको अच्छा नहीं माना जाता है इसके बाद भी सुक्र व्रिशबरासी पर 16 लेकिन अस्त हैं जिसके कारण निर्वल हो गए हैं तो ये दोनों की जुति जो है ये तीन रासी के उपर ज्यादा प्रभाविक करने वाला है मेंस रासी करक रासी और तुला रासी जिस रासी पर हो रहा है वहां बारह हुआ और करक और तुला ये तीन रासी पर विशेश रूप से खराप रहेगा तो ये तीन रासी वाले सुर्ज सुक्र की जुति से जादा परिसान हो सकते हैं